आज हम बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसने काफी जबर्दस रिटन 2018 के अंदर दिया 29-30 रुपे के करीब ये स्टॉक चलता था और आज की तारिक में अगर देखेंगे तो दोसों के भी उपर है लगबक 7 टाइम्स रिटन दिया है 2018 वन येर के अंदर और अब इ ये काफी उचे लेवल पर अब चलता है तो मेरे हिसाब से थोड़ा वेट करना ठीक रहेगा और ये कंपनी है इंफ्लेंड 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 अप्लाइंसेज लेमिटेड 205 के उपर आज क्लोजिंग थी और इसका 52 वीक लो 29 का है और हाय 210 का ये खाली बीसी के 82 करोड का मार्किट कैप है 10 रुपे का फेस वैल्यू है लेकिन अगर आप चार्ट देखेंगे तो काफी जबर्दत रिटर्न यहां से इस टॉक ने दिया है तो इसका अगर आप ये 2018 में न्यूली लिस्टिट कंपणी है और शायद SME के अंदर चलती है तो उसी लियास से मनी कंट्रोल पे भी ज्यादा डेटा अवलेबल नहीं है आपको BAC की साइट पे जाकर इसली देखना पड़ेगा इस कंपणी के लिए और इसका अगर आप देखेंगे तो लेटर मिलेगा अगर आपके पास दो शैज हैं तो और इसका जो रेकॉर्ड डेट है वो रहने वाला है 30 मार्च 2019 तो इस कंपणी का ज्यादा डेटा मनी कंट्रोल पे अवलेबल नहीं है आपको BAC की साइट पे जाकर जो है डेटा निकालना पड़ेगा इसके फैनेंशल्स चेक कर करने पड़ेंगे लेकिन मेरे इसाब से यह काफी ज्यादा बढ़ चुका है तो थोड़ा वेट जरूर करना चाहिए और इसके उपर कंटिन्यूज वह जरूर रखे ताकि फैनेंशल्स भी अगर आप देखेंगे ग्रोथ देखेंगे तो उसी के बाद जो है मेरे इसाब से आप लीजेगा ताकि लॉंग टम में प्रॉफिट हो सके तो आज इसी के बारे में बोलना था वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्स्राइब करेगा चले ठैंक्यू